Hello friends, welcome back to my channel Job Hunt with Swati. आज मैं आप लोगों के लिए नई जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर के आई हूँ। ये अपॉर्चुनिटी आई हुई है वेल नोन बैंक एसबीआई की तरफ से। एसबीआई इंडिया का सबसे बड़ा बैंक है, गवर्नमेंट सेक्टर का है, ठीक है, ये आपको पता ही होगा। तो ये हायरिंग कर रहा है ये जूनियर एसोसिएट की पोस्ट के लिए, customersupport एंड सेल्स की पोजीशन के लिए। तो बहुत ही बेहतरीन और इंटरेस्टिंग सी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, और काफ़ी बल्क में हायरिंग है। ऑल ओवर इंडिया के लिए ये हायरिंग हो रही है, काफ़ी बल्क में है, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। और इसकी जो एप्लीकेशन की डेट है, फ़ी पेमेंट की जो डेट है वो है सेवनटीन्थ नवंबर से स्टार्ट हो चुकी है, जो कि सेवेंथ ऑफ दिसंबर तक रहने वाली है, ठीक है। तो कोई बहुत ज़्यादा टाइम के लिए ओपन नहीं है, एक महीने से भी कम है, ट्वेंटी डेज़ के लिए, ठीक है। तो आप जल्द से जल्द इसके लिए अप्लाई कर दो, बिकॉज इस टाइप की अपॉर्चुनिटीज़ किस्मत से मिलती है और ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ को नहीं खोना चाहिए। बिकॉज एक तो बैंक की जॉब अपने आप में काफ़ी अच्छी होती है, ऊपर से अगर एसबीआई की है तो आपको पता ही होगा कि एसबीआई कितना बड़ा बैंक है और इंटरनेशनल लेवल पे इसके कितने ब्रांचेस वगैरह हैं, ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज़ में इसके ब्रांच है, ठीक है। और इतनी ज़्यादा ओपनिंग्स है इसकी, मतलब आप ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी बिलोंग करते हो, देखिए सारे स्टेट्स के लिए ये हायरिंग हो रही है, काफ़ी बल्क में हायरिंग है, ठीक है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ पे 8283, एक मिनट में बताती हूँ, हाँ यस, ये रही, ये आपकी मतलब जो फ्रेश है वो तो इतनी है फ्रेश की 8283 प्लस इसके अलावा जो पीडब्ल्यूडी वगैरह की अलग से है और बैकलॉग वगैरह अलग से, ठीक है, ये ठीक है। तो ओवरऑल ये 1000 प्लस वैकेंसीज रहने वाली है और काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मैं तो कहूँगी ये, ठीक है। और इसमें हर तरीके का रिजर्वेशन है। देखिए अभी तक ई डब्ल्यू एस का जैसे नहीं लगता था, तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का भी इन्होंने एज रिलैक्सेशन भी दे रखा है, ठीक है। और जो ओ बी सी का है, एस सी एस टी, ठीक है, वो सब भी है। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। अब चलिए मैं इसको बता देती हूँ कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है और एज कितनी मांगी गई है, और बाद में आपको मैं बता देती हूँ कितनी कितनी वैकेंसीज स्टेट वाइज यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। तो चलिए मैं बता देती हूँ आपको कि यहाँ पर एज क्या कितना क्या मांगी गई, इसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन, ठीक है। तो इसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बारे में मैं आपको बता देती हूँ पहले। Graduation in any discipline from a recognized university or any equivalent qualification recognized as such by सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। तो या तो आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए या तो इसके इक्विवेलेंट की आ, कोई डिग्री होनी चाहिए जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट से प्रूव्ड हो कि हाँ ये ग्रेजुएट लेवल की है, ठीक है। Candidates having integrated dual degree certificate should ensure that the date of passing the IDD is on or before thirty first December two thousand twenty three. तो मतलब लेटेस्ट जो आपकी होनी चाहिए, जो सबसे बाद की होनी चाहिए वो डेट, वो भी आपकी इकतीस दिसंबर ट्वेंटी थ्री तक आपको पास होना चाहिए, ठीक है। या तो उसके पहले का पास आउट हो या आपको थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी थ्री का पास आउट आपको होना चाहिए, ठीक है। तो या तो आप ग्रेजुएट हो या तो उसके इक्विवेलेंट हो, ठीक है। यहाँ पे कुछ परसेंटेज वगैरह नहीं दे रखा है, जबकि इससे पहले परसेंटेज की काफ़ी रिक्वायरमेंट होती थी कि कम से कम सेवेंटी परसेंट हो, सिक्सटी परसेंट हो, ऐसे करके, मतलब सेवेंटी परसेंट जनरली देखने को आता था। कुछ कुछ जगह पे सिक्सटी फाइव, सिक्सटी भी मांग लिया जाता था, ठीक है। तो ये बहुत ही बेहतरीन है कि अब यहाँ पे परसेंटेज का बाउंडेशन ख़त्म कर दिया गया है, जो कि बहुत ज़रूरी था, क्योंकि देखिए यूनिवर्सिटी वाइज भी हो जाता है ऐसा कि परसेंटेज डिफ़र हो जाते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी में काफ़ी अच्छे से मार्क्स मिलते हैं तो कुछ जगह बहुत ज़्यादा खींच के मार्क्स मिलते हैं। इसके अलावा आपके मीडियम का भी फ़र्क पड़ता है, अगर आप इंग्लिश मीडियम से हो तो आपके मार्क्स ज़्यादा बेहतर रहते हैं हिंदी मीडियम के कंपैरिजन में, ठीक है। तो हिंदी मीडियम के मार्क्स भी, परसेंटेज भी थोड़े से कम अच्छे होते हैं। तो इस वजह से परसेंटेज को हटाना बहुत ज़रूरी है। अगर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स रखिए वो ज़्यादा बेहतर है। परसेंटेज का मुझे नहीं लगता कि वो फेयर होता है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको बाकी चीज़ें दिखा लेती हूँ कि इसमें और क्या एज वगैरह कितनी मांगी गई है। तो एज यहाँ पे इन्होंने कह रखा है कि not below twenty years and not above twenty eight years as on first April two thousand twenty three, ठीक है। तो एक अप्रैल से ये जोड़ रहे हैं और इन्होंने कह रखा है कि candidates must have been born not earlier than two second April nineteen ninety five and not later than one first April two thousand three, ठीक है। तो आप फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड थ्री के बाद के नहीं होने चाहिए और ninety five to second April nineteen ninety five के पहले के नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने मिनिमम ट्वेंटी रखी है एज और मैक्सिमम इन्होंने ट्वेंटी एट रख रखी है, ठीक है। तो जनरली बैंक में ऐसी ही आती है, मतलब एज रेंज यही रहती है। जनरली अट्ठाईस से लेकर के तीस बत्तीस, सॉरी अट्ठारह से लेकर तीस बत्तीस की रेंज बैंक में दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने बीस साल से अट्ठाईस साल की रेंज दे रखी है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा एज रिलैक्सेशन भी दे रखा है, ठीक है, कैटेगरी वाइज। जैसे कि एस सी एस टी को फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन है, ओ बी सी को थ्री इयर्स का है, P W B D general and E W S का टेन इयर्स का है और P W B D S C S T का फिफ्टीन ईयर्स का है and P W B D O B C का थर्टीन ईयर्स का है, ठीक है।
इसके साथ ही एक्स सर्विसमैन है या डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन है या विमेन जो विडो हैं या डाइवोर्सी हैं, ठीक है, उनको भी यहाँ पे सेवन इयर्स का रिलैक्सेशन दे रखा है, एज रिलैक्सेशन। और trained apprentice of S B I अगर हैं तो उनको भी एस सी एस टी में सिक्स ईयर का, ओ बी सी में फोर इयर्स का, जनरल और ई डब्ल्यू एस में वन ईयर का ऐसे छूट दे रखी है, ठीक है। तो ई डब्ल्यू एस से जो छूट मिली है ना वो डायरेक्ट की छूट नहीं है, ठीक है, वो है आपको पी डब्ल्यू बी डी की जनरल और ई डब्ल्यू एस की टेन ईयर्स की है और P W B D S C S T की फिफ्टीन है, पी डब्ल्यू बी डी की ओ बी सी की थर्टीन ईयर्स है, ठीक है। तो डायरेक्ट ई डब्ल्यू एस की नहीं है। अगर ई डब्ल्यू वो अगर पी डब्ल्यू बी डी में आते हैं ई डब्ल्यू एस और जनरल, तब उनको टेन ईयर्स की एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। अब चलिए बाकी चीज़ें देख लेते हैं। ओके हम्म ओके, चलिए इसमें मैं देख लेती हूँ कि एक्चुअली फ़ी वगैरह कुछ लगनी है कि नहीं लगनी है, ठीक है। वैसे पेमेंट तो लगना है क्योंकि ऊपर से इन्होंने दे रखा था पेमेंट, ठीक है, कितना लगने वाला है ये सब तो इन्होंने डिसेबिलिटी के बारे में बात कर रखी है जो मैं स्क्रॉल कर रही हूँ ऊपर, ठीक है। चलिए ये देखिए यहाँ पे examination according to state applied for, तो देखिए ये सारे स्टेट्स यहाँ पे आप देख पा रहे हो दे रखे हैं, ठीक है। ओके, अब चलिए यहाँ पे मैं देख लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे ना सारी चीज़ें दे रखी है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है और ये है this the selection process will consist of online test, preliminary and mains exam and test of specified opted local language. तो काफ़ी बढ़िया है कि लोकल लैंग्वेज आप ऑप्ट कर सकते हो टेस्ट देने के लिए, ठीक है। अब है phase one preliminary examination, online preliminary examination consisting of objective test of hundred marks will be conducted online. This test would be of one hour duration consisting of three sections as follows. तो ये बहुत ही बेहतरीन है कि आपको एग्ज़ाम के देने के लिए ऑफलाइन सेंटर नहीं जाना होगा, आपका ये ऑनलाइन रहने वाला है। आप आराम से इसको आप, I don't think कि ये घर बैठे देने का होगा, कहीं इनका कुछ ना कुछ ऑनलाइन एग्ज़ाम का भी सेंटर होना चाहिए, ठीक है। वहाँ से आप दे सकते हो। लेकिन चलिए मैं आपको पहले पूरा पढ़ के बता देती हूँ, ठीक है। अब प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम क्या होगा कि हंड्रेड मार्क्स का आपका रहेगा, ठीक है, जो कि एक घंटे का रहेगा, ठीक है। उसमें तीन सेक्शन होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज है, न्यूमेरिकल एबिलिटीज़ है एंड रीजनिंग एबिलिटीज़ है, ठीक है। मीडियम ऑफ एग्ज़ाम यहाँ पे इंग्लिश दे रखा है, ठीक है। और नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है इन्होंने यहाँ पे डिवाइड कर रखा है, इंग्लिश लैंग्वेज के थर्टी है, न्यूमेरिकल एबिलिटी के थर्टी फाइव है, रीजनिंग एबिलिटी के थर्टी फाइव है, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स थर्टी, उसी अकॉर्डिंगली मार्क्स भी है, thirty, thirty five, thirty five, twenty minutes, twenty minutes, twenty minutes, overall one hour, ठीक है। तो देखिए आपका ये पेपर जो होने वाला है वो तो आपका इंग्लिश में होने वाला है, बट यहाँ पे इन्होंने दे रखा था the selection process will consist of online test and test of specified opted local language. तो देखिए आपका जो ये टेस्ट होगा ऑनलाइन, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप का, ये तो आपका होगा इंग्लिश में, बट आपकी जो लोकल लैंग्वेज है उसका भी एक टेस्ट होगा, because ऐसा जैसा मैंने आपको बताया कि आपका customer support and sales related work रहने वाला है। तो customersupport में सबसे बड़ी चीज़ जो मांगी जाती है वो मांगी जाती है आपकी कम्युनिकेशन और लोकल लैंग्वेज की आपको जानकारी होनी चाहिए। इंग्लिश तो कॉमन रहती ही रहती है, लोकल लैंग्वेज प्लस कम्युनिकेशन, तो ये आपका उसका टेस्ट होगा आपका, जिसमें आपकी लोकल लैंग्वेज जैसे सपोज कि हिंदी है या बंगाली है, तमिल तेलुगु है, ठीक है, तो वो आपको आनी चाहिए, ठीक है। आप जहाँ से भी अप्लाई कर रहे हो वहाँ की लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, ठीक है। अब चलिए, ये मैंने आपको टेस्ट के बारे में भी बता दिया है, ठीक है। जनरल, अब यहाँ पे उन्होंने दे रखा है main exam, structure of online main exam would be as follows. तो देखिए पहले आप ये प्री पास करोगे, उसके बाद ये आपका मेंस होगा। मेंस में क्या होने वाला है, जनरल पहला पेपर है general financial awareness, second paper है जनरल इंग्लिश, फिर है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, फोर्थ है आपका reasoning ability and computer aptitude, ठीक है। तो जो प्री में नहीं थे वो थे आपका कंप्यूटर, और ये दूसरा है आपका यहाँ पे जनरल और एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस, ठीक है। तो जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस मतलब जैसे कि जीएस का होता है, लेकिन जीएस में क्या होता है कि आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सारी चीज़ें पढ़नी रहती है, बट ये आपका जो रहेगा एम्फेसाइज्ड रहेगा finance related, financial awareness related, commercial रहेगा थोड़ा सा, ठीक है। तो आपको जैसे कि बैंकिंग वगैरह के बारे में आपको बैंक हो गया और आपका इंश्योरेंस हो गया, ठीक है। तो फाइनेंस रिलेटेड जो भी फील्ड है, ठीक है, म्यूचुअल फंड्स हो गए, स्टॉक मार्केट हो गया, ठीक है, वो सारी चीज़ों की आपकी अच्छी जानकारी चाहिए, because उन्होंने दे रखा है साफ साफ कि जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस। तो जनरल अवेयरनेस भी जितना मैं जानती हूँ बैंक में, वो जनरली तो या तो कॉमर्शियल होता है और या समटाइम्स थोड़े बहुत स्पोर्ट्स वगैरह के भी क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, उसमें कुछ हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी वगैरह मैंने तो आज तक नहीं देखे, कॉमर्शियल ही होता है, ठीक है। और इसके साथ ही थोड़े बहुत मैंने समटाइम्स करंट से रिलेटेड कुछ स्पोर्ट्स वगैरह के भी क्वेश्चंस मैंने देखे हैं, ठीक है।
तो मैंने आपको सिलेबस बता दिया। यहाँ पे ये अच्छी बात है कि सारी चीज़ें इन्होंने साफ-साफ दे रखी है, और भी आप इसको डिटेल में देखोगे तो जो भी डाउट और भी होगा वो आपका कन-, अ, क्लियर हो जाएगा। अब जाते हैं यहाँ पे final selection will be subject to verification of eligibility for the post and information furnished in the online application. Qualifying in test of specified opted local language where applicable as detailed above. तो यहाँ पे दो चीज़ें और आपकी चेक की जाएगी। पहले तो वेरीफाई किया जाएगा आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह कि आप वाकई एलिजिबल हो, और दूसरी चीज़ आपकी लोकल लैंग्वेज की जानकारी, ठीक है। ये आपका फाइनल सिलेक्शन होगा इस बेसिस पे, ठीक है। सो प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग, तो देखिए यहाँ पे इन्होंने ट्रेनिंग वगैरह की बात कह रखी है। Call letters for examination preliminary mains all the time of main exam. At the time of main exam candidates must bring duly, uh, authenticated preliminary exam call center call letter. तो देखिए जैसा मैंने आपको बताया, भले ही online एग्ज़ाम है बट ऐसा नहीं है कि workfromhome है, ठीक है। मतलब आप घर से आप टेस्ट नहीं दे सकते हो, वो online है। जैसे कि online होता है कि आपका सेंटर पड़ता है कहीं, आपके, अम, कुछ हो गया जैसे, जैसे कि इंजीनियरिंग कॉलेज वगैरह, क्योंकि वा-, जहाँ पे बहुत ज़्यादा कंप्यूटर अवेलेबल हो ऐसे जगह पे ही सेंटर पड़ता है जनरली, ठीक है। तो जहाँ भी आपका सेंटर पड़ता है, अभी मैं नहीं कह सकती हूँ कि आपका लोकल पड़ेगा या बाहर पड़ेगा, ये भी होता है समटाइम्स कि आपका बाहर भी सेंटर दे दिया जाता है online एग्ज़ाम का भी, ठीक है। तो कुछ भी हो सकता है, ऑल ओवर इंडिया का है, ठीक है। फिलहाल आपका online एग्ज़ाम होने वाला है। Okay, identity proof to be presented submitted at the time of preliminary mains exam. तो ये सारी चीज़ें लेके जाइएगा, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगा, आपकी आईडी कार्ड चेक होगी। बैंक में वैसे ही पता है बहुत ज़्यादा चेकिंग होती है, और तो वो सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। आईडी प्रूफ है, फ़ोटो है, जो जो चीज़ें हैं वो सब लेकर के जाइएगा, ठीक है। अब जाते हैं पे स्केल क्या रहने वाली है, तो रेंज जो इनकी है वो है, देखिए बेसिक जो the starting basic pay is 19,900, फिर ब्रैकेट में इन्होंने दे रखा है 17,900 plus two advance increments admissible to graduates, ठीक है। तो आपका ये जो टोटल सैलरी आपको मिलने वाली है, ये मिलने वाली 19,900, यानी 20,000 आप मान के चलो, ठीक है। तो मैं कहूँगी कि एसबीआई का नाम इतना बड़ा है ना, वहाँ पे काम करना, वहाँ पे सिलेक्शन लेना, वो एक अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है, ठीक है।
समटाइम्स सिर्फ सैलरी ही मायने नहीं रखती है कि आपकी सैलरी कितनी है, कि कहीं आपको चालीस हज़ार पचास हज़ार भी मिल सकती है। और जैसे कि आप आई सी आई सी आई में अप्लाई करो, एच डी एफ सी में अप्लाई करो, हो सकता है वहाँ पे आपको पैंतीस चालीस मिल जाए, ठीक है। बट देखिए यहाँ पे अगर आप एस बी आई में लगते हो आपका नाम काफ़ी रहेगा और यहाँ पे डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम भी होते रहते हैं, ठीक है। तो उसमें भी आपके लिए काफ़ी अच्छी आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। बैंक में आप काम करते हुए जो भी डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम्स होते हैं उसको भी आप दे सकते हो, ठीक है। तो और काफ़ी बल्क में हायरिंग है, ऑल ओवर इंडिया के लिए है, पैन इंडिया हायरिंग है, तो काफ़ी बेहतरीन ही अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। इसकी आप अच्छे से तैयारी कर लो और इसको दे डालो। इसका जो फ़ीस लगने वाली है वो है सेवन फिफ्टी रुपीज़ लगने वाली, जो कि general O B C and E W S के लिए लगने वाली है, जबकि S C S T P W B D E S M D E S M के लिए नील, कोई पैसे नहीं लगने वाले हैं। तो एस सी एस टी के लिए तो बहुत ही बेस्ट ही अपॉर्चुनिटी रहने वाली है, ठीक है। How to apply, candidates can apply online and no other mode of application will be accepted. तो यहाँ पे उन्होंने लिंक वगैरह दे रखा है, आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। सेवन फिफ्टी रुपीज़ की फ़ीस है। तो देखिए बैंक में फ़ीस वैसे भी ज़्यादा ही होती है, सेवन फिफ्टी तो फिर भी कम है। अब मुझे तो लग रहा था कि शायद एक हज़ार तक होगी। तो एग्ज़ाम सेंटर भी इन्होंने दे रखे हैं, ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा है कि इन्होंने एग्ज़ाम सेंटर्स भी दे रखे हैं। आप पहले से ही देख सकते हो कि आपका यहाँ पे सिटी है। अब देखिए उत्तर प्रदेश में कौन-कौन सी लोकेशन दे रखी है। आगरा है, अलीगढ़ है, बरेली है, फैज़ाबाद, गाज़ियाबाद, गोंडा, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मथुरा, मेरठ, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, नोएडा, मेरठ। मेरठ शायद दो बार दे रखा है, नहीं, okay, Moradabad, Muzaffarnagar, Noida and greater Noida, Prayagraj, Varanasi, ठीक है। तो देखिए जितनी भी बड़ी सिटीज़ हैं, मतलब जो बहुत छोटी नहीं उनको छोड़ दिया जाए अगर, तो मोस्ट ऑफ द सिटीज़ यहाँ पे अवेलेबल हैं, ठीक है। तो वैसे ही सारे स्टेट्स आप देख पा रहे हो, सारे स्टेट्स हैं और उसकी मोस्ट ऑफ द सिटीज़ यहाँ पे आपको दिख जाएगी, ठीक है। तो काफ़ी हर तरीके से ये जॉब बहुत ही बेहतरीन है। इसको आप नीचे स्क्रॉल करते जाओ, आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन वगैरह दिखते जाएंगे, ठीक है। पूरा मैं नहीं पढ़ पाऊँगी, वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, आप ज़रूर से उसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और इसको डाउनलोड करके रख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि कोई भी चीज़ मिस ना होने पाए एग्ज़ाम टाइम पे, ठीक है। तो सेवेंथ दिसंबर इसकी जो है वो लास्ट डेट है और बैंक एग्ज़ाम भी बहुत जल्दी हो जाते हैं, तो देखिए जनवरी वगैरह तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा और फरवरी, मार्च या होली होली तक आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो इसका APPLY LINK मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, APPLY LINK भी दे दूँगी मैं आपको, नोटिफिकेशन का लिंक भी दे दूँगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज मैं ऐसे लेटेस्ट जॉब अपडेट्स प्रोवाइड करती रहती हूँ। Thanks for watching my channel, bye bye.